जय श्री राधे राधे, हर हर महादेव। मित्रों, आप देख रहे हैं Star bhajan kirtan. जीवन में तरक्की सभी करना चाहते हैं और सभी अपने परिवार को सुखी देखना चाहते हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ दिक्कतें ऐसी आ जाती हैं कि परिवार में दुख आ जाता है, दिक्कतें आ जाती हैं, बहुत सारी परेशानियां आ जाती हैं। तो इसका क्या कारण हो सकता है, इसका पता घर के मुखिया को लगाना चाहिए। कुंडली में कुछ ऐसे ग्रह दोष होते हैं जिनकी वजह से दिक्कतें उत्पन्न हो जाती हैं। हो सकता है वास्तु दोष हो। ऐसी कुछ नकारात्मक स्थितियों से बचने के लिए वास्तु और ज्योतिष शास्त्र में कुछ उपाय बताए जाते हैं, जिनके करने से और पूर्वज भी कुछ उपाय बताते हैं कि ऐसा कर लो तो अच्छा होता है, पर आजकल के लोग उनकी बातों को अनसुना करते हैं। यदि पूर्वजों की बातों को फॉलो किया जाए तो आपको अवश्य लाभ होगा और आप दिन प्रतिदिन तरक्की करेंगे, क्योंकि बुजुर्ग जो भी कहते हैं वो अच्छे के लिए कहते हैं। तो मित्रों, आज मैं बहुत छोटी सी जानकारी देने जा रहा हूं, लेकिन बहुत ही बढ़िया और मस्त जानकारी है। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके यहाँ यदि धन का आवागमन बहुत कम हो रहा है तो उसकी भी स्थिति में सुधार होगा। धन रुक नहीं रहा है तो आपका धन अवश्य रुकेगा। एक बार आजमा के देखिए। मैं छोटी-छोटी टिप्स आपको आज बताने जा रहा हूँ। और मित्रों, अभी तक जिन लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाएं ताकि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी तक पहुंचती रहे। आपके घर का हर एक हिस्सा बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है और इन जगहों पर पैदा हुआ वास्तु दोष जीवन में बहुत सारी समस्याएं पैदा कर देता है, जिससे धनहानि, स्वास्थ्य का ठीक ना रहना, गरीबी, अशांति, घर में कलह, इन वास्तु दोष के कारण ये सारी दिक्कतें पैदा होती हैं। इन्हें दूर करने के लिए ये कुछ मैं आज उपाय बताने जा रहा हूँ। ऐसा करने से आपको बेहतर लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। सोने से पहले प्रतिदिन आप अपने बाथरूम में सारी बाल्टियों को भर दें, कोई भी बाल्टी आपकी खाली ना रहे। ऐसा यदि आप करते हैं तो वास्तु दोष के अलावा भी आपको लाभ मिलेगा। घर में हमेशा बरकत रहेगी और आपका पैसा कभी भी बेवजह नहीं खर्च होगा। इसी तरह रसोई में भी पीने के पानी के बर्तन से लेकर जो भी बर्तन आपका खुला हुआ रखा है उसमें पानी अवश्य होना चाहिए। और हो सके तो किचन में बाल्टी के बगल में जो पानी भरा हुआ रखा है वहाँ पर आप एक दीपक भी जला सकते हैं। इसमें माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में बरकत होगी।
और प्रतिदिन रात में किचन को अवश्य साफ सफाई करनी चाहिए। किचन में गंदगी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इससे माँ अन्नपूर्णा रुष्ट होती हैं। आपका किचन हमेशा शुद्ध और साफ रहेगा तो माता अन्नपूर्णा भी प्रसन्न रहती है। प्रतिदिन सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार पर आप दीपक जलाएं। हो सके तो गाय के घी का दीपक हो, इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में वास करती हैं, जिससे आपकी गरीबी दूर होती है और आपके यहाँ धन का आवागमन सुचारू रूप से बना रहता है। तो मित्रों, ये बहुत ही छोटी सी जानकारी है, आप हमारी बातों को एक बार फॉलो करें। कोई भी बाल्टी बाथरूम में, किचन में, कहीं पर भी खाली मत छोड़ें। बाल्टी को पानी से भरकर ही आप रात में अपनी निद्रा को पूरी करें, रात में सोएं, तभी आपको अवश्य लाभ होगा।